देखिए यहाँ पर आपका एक स्टेंजा है और इसका रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट है, यहाँ पर कैसे करते हैं। देखिए यहाँ पर है thou still unravished bride of quietness, thou foster child of silence and slow time, sylvan historian who canst thus express a flowery tale more sweetly than our rhyme. What leaf fring, fringed legend haunts about thy shape, of deities or mortals or of both, in temple or the dales of Arcady, Arcady. What men or gods are these, what maidens loth, what mad pursuit, maidens means लड़कियां, what struggle to escape, what pipes and timbrels, what wild ecstasy. तो यहाँ देखिए फर्स्ट है आपका रेफरेंस। इसमें क्या है, आप बोल सकते हैं these lines, above lines, above stanza. यहाँ पर क्या है, this is the opening stanza of Keats, यानी कि यहाँ पर जो पोएट हैं जॉन कीट्स हैं। सो कीट्स फेमस ओड, यहाँ ओड है ये, इसका है ना नाम क्या है, ode on a gracian urn. Poem का नाम है ode on a gracian urn. It is composed in spring of 1819. आपको ये भी compose means it is written, it was written in spring of 1819. 1819 में स्प्रिंग के सीजन में इसको लिखा गया, समझे। रेफरेंस में दी, uh, this is the opening stanza of Keats famous, ये ओपनिंग स्टेंजा जो है कीट्स की फेमस पोएम जिसका नाम है Ode on a gracian urn से लिया गया है। It was composed in the spring of 1819, इसको 1819 के स्प्रिंग में लिखा गया, कंपोज किया गया। कॉन्टेक्स्ट, अब यहाँ कॉन्टेक्स्ट में क्या करना है, a marble urn belonging to Lord Holland was the source of inspiration of this poem. देखिए इस पोएम के इंस्पायरेशन का जो सोर्स है वो क्या है, एक मार्बल अर्न है, है ना। एक्चुअली अर्न मीन्स एक कलश टाइप होता है। तो होता क्या है, ये ऐसे कहीं गए थे, वहाँ पर अर्न देखे, जैसे एक कलश रखा था, तो उस पर ऐसे कलाकृतियाँ की गई थी, चित्र वगैरह बनाया गया था, तो उसी को देखकर ये उसी पर पोएम लिख दिए, है ना, ओड लिख दिए। आगे है this urn is still preserved in the garden at Holland House Kensington. ये करें, ये अर्न, ये जो बर्तन है, ये जो कलश है, अभी भी ये कहाँ पर रखा है, होलैंड हाउस केनिंगटन के गार्डन में अभी भी इसको प्रिजर्व रखा गया है। John Keats saw various scenes sculptured on the urn. John Keats इस अर्न पर, इस कलश पर वेरियस स्कल्पचर, स्कल्पचर क्या है, स्कल्पचर्ड देखते हैं, मीन्स कलाकृतियां देखते हैं। He was transported to the world of imagination and his mind was flooded with the memories of the ancient Greek life and culture. और यहाँ पर ये देखते हैं और तमाम प्रकार की ग्रीक लाइफ, ग्रीक लाइफ और कल्चर की मेमोरीज को ये बताते हैं, है ना, इनके माइंड में आता है। ही फील्स इमेंस डिलाइट, ये बहुत ज़्यादा डिलाइट मीन्स खुशी, प्रसन्नता, बहुत ज़्यादा प्रसन्नता को फील करते हैं। And conveys his delight to reader in the most poetic language. और उनकी जो खुशी थी, उनकी जो प्लेजर थी, जो प्रसन्नता थी, उसको जो एक पोएटिक लैंग्वेज में एक्सप्रेस करते हैं रीडर के सामने। ये चीज़ आपका है। अब एक्सप्लेनेशन में क्या है, the urn is a silent witness of ancient Greek life and culture. ये जो अर्न है ये ग्रीक, ग्रीक लाइफ और ग्रीक कल्चर के जो कि एंशिएंट था उसका एक साइलेंट विटनेस है, मतलब उसका एक सबूत है, एक तरह से प्रूफ है जो कि साइलेंटली है। अब भाई ऐसे दिमाग लगाओ, ये यहाँ पर कलाकृतियाँ बनाई गई हैं, ये मैंने स्पून लिया है। अब ये बताइए ये एज it is हमेशा ही ऐसे रहेंगे, ये नॉन लिविंग है, है ना, आज भी ऐसे रहेंगे। अगर इसको प्रिजर्व करके रखो, रखे रहोगे तो दस साल बाद भी ऐसे ही रहेंगे। फिर यहाँ पर देखिए क्या, it has never spoken, ये कभी बोलेंगे नहीं या कभी बोल पाएंगे। Nor will it ever speak, इन्होंने कभी बोला नहीं है और ना ही कभी बोलेंगे। It is the art shown on the, ये तो केवल आर्ट है। देखिए it is art urn that speaks to us, ये अर्न पर बनी हुई आर्ट है जो कि हमें बताती है। देयरफॉर इसलिए the poet addresses it, इसलिए पोएट एड्रेस इसको कहता है it as silent bride of quietness, कि क्वाइटनेस की एक दुल्हन है, है ना, ब्राइड मीन्स दुल्हन। ये क्वाइटनेस ये एकदम इस तरह साइलेंट है कि इसकी शादी क्वाइटनेस से हुई, which has yet not be affected by ravages of time, जिसको इसके रैवेज ऑफ टाइम ने कभी अफेक्ट नहीं किया। मतलब ये क्वाइटनेस की दुल्हन है और क्वाइटनेस ने इसको अभी तक टच नहीं किया है, है ना। भाई कहाँ टच कर पाएगी, बन गई है, है ना। और its beauty is as charming as it has been इट, हाँ, it has been, it has ever been, इसकी ब्यूटी उतनी ही सुंदर है जितनी की पहले थी और इतनी सुंदर आगे भी रहने वाली रहेगी। The poet also calls it the foster child of silence, और पोएट इसको साइलेंस और सिल्वन हिस्टोरियन का फोस्टर चाइल्ड कहते हैं। फोस्टर चाइल्ड का मतलब ऐसा चाइल्ड जिसको किसी ने अडॉप्ट किया हो, गोद लिया हो, उसका सगा बच्चा ना हो लेकिन उसने उसको पाला पोसा हो, है ना, अपना, अपना लिया हो। तो ये जो है साइलेंस और सिल्वन हिस्टोरियन का एक फोस्टर चाइल्ड है, ऐसा पोएट इस अर्न को कहता है। It is a historian in the sense, historian sense का मतलब ये है that tells us the history of pastoral life. ये पेस्टोरल लाइफ की हिस्ट्री को बताता है, मतलब जब बना था तब के लोग कैसे कैसे, अ, स्कल्पचर को पसंद करते थे, है ना, कलाकृतियाँ कैसे, उसको बताता है। In such an impressive and artistic way as no poet can do so, मतलब इस तरह से एक इम्प्रेसिव और आर्टिस्टिक वे के तरीके से बताता है। The pictures embroidered on the urn, और पिक्चर्स जो अर्न पर बनाया गया है, स्टिल फ्रेश एंड चार्मिंग, ये अभी भी फ्रेश हैं और आकर्षक हैं। By having a glimpse of these pictures, और इस पिक्चर्स को ग्लिम्स का मतलब, अ ग्लिम्स मतलब एक झलक, अगर इस पिक्चर को कोई एक झलक भी देख लेता है, can have the idea of the culture of the period that urn represents. तो ये, ये जो कलाकृतियाँ हैं ये जिस समय बनी थी उस समय की, अ, क्या बताएँगी, एक तरह से कल्चर को बताती हैं।
हम्म, कैसे रहते थे लोग।
दस इस तरह से, हाँ, कि कैसे क्या लोगों को क्या पसंद था। Thus the poet establishes the superiority of art over poetry. इस तरह से ये जो पोएट हैं ये पोएट्री में एक आर्ट को सुपीरियरिटी देते हैं, आर्ट की इस्टेब्लिशमेंट करते हैं। Now the poet ask the urn, अब पोएट अर्न से पूछता है to tell him more about the pictures, कि तुम कुछ और पिक्चर्स के बारे में बताओ, या कुछ और पिक्चर्स को देखकर वो बताता है that are carved on it, जो कि इस पर छपी हुई है। मतलब जैसे अर्न है एक तरह से ऐसे कलश टाइप है, उस पर कई सारी कलाकृतियां, तो उसको देखकर ये बताता है। ही आस्क the urn, वो अर्न को कहता है whether the human figures painted on the urn are of men और गॉड्स और बोथ ऑफ बोथ। ये कहता है जो अर्न पर ये जो कलाकृतियां की गई हैं ये कोई इंसान है या भगवान है या दोनों हैं, ये चीज़ नहीं पता चल पा रहा है। Whether the woods and trees painted on urn of vale of Arcady और थेसली, यहाँ पर जो ट्रीज बने हुए हैं, जो जंगल हैं, ये कैसे हैं, ठीक। ही आस्क्स इन, इन वंडर, वो आश्चर्य के साथ कहता है, हु these beautiful maidens, ये सुंदर सुंदर कन्याएं कौन सी हैं, बालिकाएं कौन हैं, मैडन्स मतलब लड़कियां कौन हैं, पेंटेड ऑन अर्न, जो कि इस अर्न पर छपी हुई हैं, ठीक। That are being pursued by their impatient lovers, जिनको इन लड़कियों को मतलब ऐसा दिखाया जा रहा है, वहां पर दिख रहा है कि ये लड़कियां, इन लड़कियों का पीछा कुछ लवर कर रहे हैं, And on account of their modesty they are trying to escape their lovers, और ये लड़कियाँ इनसे बचने का प्रयास कर रही हैं और भाग रही हैं। On it are also carved some musical instrument, और यहाँ पर कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट भी दिखाया गया है। All these pictures reveal the ecstatic, हाँ, ecstatic delight of their religious fervour. और ये सारी चीज़, जैसे वहाँ एक इंस्ट्रूमेंट है म्यूजिकल, तो वहाँ वो पाइप बजा रहा है, एक फ्लूट टाइप है, तो वहाँ पर ये कह रहा है पोएट कि अब तुम ऐसे बजाते रहोगे। और इनसे कहते हैं, मैडम से, लड़कियों से कहते हैं तुम लोग परेशान ना हो, है ना, ये लवर्स जो हैं ये तुम्हारे पास नहीं पहुँच पाएँगे, क्योंकि ये तो तुम क्या हो, निर्जीव हो, है ना। और इनको लवर से कहते हैं तुम भी परेशान ना हो, क्योंकि इनकी कभी ब्यूटी खत्म होने वाली नहीं है, ये ऐसे ही रहेंगे। और ये सारी चीज़ें इस तरह से बताया जाता है। अब यहाँ बस हो गया आपका एक्सप्लेनेशन, है ना। अब कमेंट में आपको अर्न हैज पर्सोनिफाइड, यहाँ पर अर्न को एक पर्सोनिफाइड किया गया है, मतलब अर्न को इस तरह से दिखाया गया जैसे, अ, लिविंग थिंग हो और ये बोल रही हो, है ना, जैसे कि ये बता रही हो। पर्सोनिफाइड का मतलब क्या हुआ, जब नॉन लिविंग थिंग को एक लिविंग थिंग की तरह बिहेव करे।
नॉन लिविंग को लिविंग थिंग की तरह ट्रीट करें।
जैसे लोग बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, जैसे कभी फ़ोन वोन ऐसे नहीं चलता तो ठोकते हैं, कहते हैं चल जा भाई, क्यों यार बेइज्जती करवा रहा है।
नेचर्स को लेके हाँ नेचर को लेके।
हाँ, नेचर को लेकर करते हैं, या ऐसे नॉर्मल लाइफ में लोग, है ना, कुछ चीज़ें गिर जा, जैसे गिलास ले गिर गए, क्या यार गिर गए, अभी मम्मी डांटेंगी, तुम भी गिर जाते हो, तो ये एक तरह से पर्सोनिफाइड किया जा रहा है। और दूसरा अनरेविश्ड ब्राइड ऑफ क्वाइटनेस, यहाँ पर क्वाइटनेस की अनरेविश्ड ब्राइड को दिखाया गया, इसका मतलब क्वाइटनेस की दुल्हन, मतलब ऐसा कि शांत, तुम एकदम शांत हो, तुम बोल नहीं सकती हो, है ना। और leap frightened legend etcetera, so Keats use of, uh, felicitous phrasing. यहाँ कीट्स में मतलब ऐसे ही समझ लो, आप पोएम का होता ही ये काम, इमेजिनेशन करना, किसी भी चीज़ पर कुछ भी लिख देना, है ना, तो वही चीज़ ये लिखते हैं। ये यहाँ ये भी कहते हैं कि यहाँ से मतलब इस तरह की जो सुंदरता अगर देख कर, जैसे मान लो, अ, कीट्स जैसे अर्न में से इन्होंने लिखा, है ना, ये कहते हैं ये यहाँ से जो, अ, पीस आती है, जो प्लेजर मिलता है, है ना, ये सबको नहीं समझ में आएगा, ये उन्हीं को समझ में आएगा जो दिल से इसको फील करेंगे, है ना। जैसे अगर आप फील करो तो नेचर क्या है, बहुत अच्छा लगता है, फील ना करो तो कहोगे क्या है, कुछ नहीं है। क्लियर है, वही चीज़ है इसमें, क्लियर।